Hello friends, आपके अपने ही चैनल ठीक है में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे महत्वपूर्ण तीन मुद्दों पर। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, पहला मुद्दा होगा हमारा कि शिक्षा विभाग से जो बड़ी अपडेट्स आई है उस सिलसिले चर्चा करेंगे। मेरिट वालों की मांगों का क्या हुआ, उनके आंदोलन का क्या हुआ, हाई कोर्ट का क्या कुछ ऑर्डर आया है, इन तीनों बिंदुओं पर एक एक करके चर्चा करेंगे। तो सीधे रुख करते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि लगातार 7th phase 6th phase से जुड़ी लगातार अपडेट्स आ रही है। stet की नोटिफिकेशन भी शायद कही जा रही है कि जुलाई के प्रथम या द्वितीय सप्ताह में आएगा। तो चैनल पे बने रहिएगा तो आपको अपडेट्स मिलते रहेगी, करेंट अपडेट्स भी आपको मिलते रहेगी और आप आज के खबरों से जुड़े रहेंगे। पहला मुद्दा हमारा मेरिट को लेकर है। तो क्या मेरिट आंदोलन अभ्यर्थियों वाली शिक्षा विभाग से जो मिले तो क्या हुआ? क्योंकि मेरिट वाले जो हैं, जो आंदोलनरत थे पटना गर्दनी बाग में, उन्होंने कहा शिक्षा विभाग से हमारी बात हुई है। तो शिक्षा विभाग से जो मिले तो उनकी क्या बात हुई, क्या उनकी मांगों को कंसीडर किया गया? या आ, अगला जो मुद्दा है हमारा हाई कोर्ट का। हाई कोर्ट ने जो शिक्षक बहाली जो 7th phase है सेकेंडरी वालों का, जो एस टी टी तीन सौ तिहत्तर बट्टा दो हज़ार उन्नीस जो बात करें छठे चरण के अंतर्गत, फिलहाल उस पर कोर्ट ने जो कह रही है कि हमने रोक लगा दी है, तो क्या होगा उसका, उसका कॉपी ऑर्डर भी आया, उस पर चर्चा करेंगे। और नियमावली दो हज़ार बाईस की बाईस की बात हो रही है लगातार कि बाईस आएगी बाईस आएगी, उस पर बात करेंगे। दोस्तों हमको बता दें अभी तक नियमावली 2020 ही लागू है, 22 के अभी कोई चर्चा नहीं हुई। लेकिन हाँ, विधान परिषद के विधान पटल पर ये कुछ नियम संशोधित किए गए हैं, तो क्या वो नियमावली 2022 से संबंधित है या कोई और मुद्दा है या और नियमावली है, शिक्षा विभाग से जुड़ी है यह नियमावली जो विधान परिषद के पटल पर, विधान पटल पर पेश की गई है संशोधन हेतु। तो वीडियो आने वाली खास, आप हमारे चैनल पे बने रहें, वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा ताकि सही जानकारी प्राप्त कर सकें। तो लगातार मेरिट वालों के तरफ से जो आंदोलन चल रही थी कि एस टी टी मार्क्स के आधार पर बहाली हो, परंतु जब ये शिक्षा विभाग से मिले, शिक्षा विभाग ने इनकी घोर भर्त्सना की। इन्होंने बोला कि आपका जो आंदोलन है आधारहीन है और उन्होंने आश्वासन तक कुछ नहीं दिया और कुछ नहीं बोला कि एस टी टी मेरिट के आधार पर जो बहाली होगी अंकों के आधार पर होगी या नहीं होगी, बस इतना कहा कि आपका आंदोलन न्यायसंगत नहीं है। तो शिक्षा विभाग ने हम एस टी टी अभ्यर्थी से जब मिले तो कुछ इस तरह का उनको शिक्षा विभाग से जवाब आया। इनकी मांगों को लेकर शिक्षा विभाग ने भी बोला हम असंतुष्ट हैं और साथ ही साथ जो आंदोलन अभ्यर्थी थे वो भी असंतुष्ट दिखे और उन्हें वापस लौटना पड़ा। अंततः आंदोलन स्थगित भी कर दिया गया है एच मेरिट वालों की तरफ से, और आंदोलन का उद्देश्य न्याय संगत न होने के कारण परिणाम भी अच्छे देखने को न मिले, शिक्षा विभाग भी ऐसा रुख अपनाते हुए कहा और हम लोगों ने देखा भी। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि क्या नियमावली 2020 संशोधित विधेयक विधान परिषद में पेश हुआ है या नहीं। अगर इसकी बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ डिटेल्स में पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि किस नियमावली की बात हो रही है। वाकई नियमावली 2022 की बात हो रही है। तो संशोधन विधेयक जूम कर दो इसे थोड़ा सा, कि संशोधक विधेयक विप के पटल पर यानी विधान परिषद के पटल पर रखा गया और विधान परिषद में प्रश्नोत्तर काल के बाद परिषद के सचिव के माध्यम से बिहार छुआ यानी नियंत्रण संशोधन विधेयक 2022 पटल पर रखा गया। वहीं प्रभारी मंत्री मंगल पांडे ने शिक्षा विभाग के बिहार राज्य गैर सरकारी मान्यता प्राप्त अनुदानित मदरसा यानी मौलवी स्तर तक शिक्षण और गैर शिक्षण कर्मचारी नियुक्त एवं सेवा शर्त नियमावली 2022 बिहार राज्य गैर सरकारी मान्यता प्राप्त अनुदानित मदरसा प्रबंध समिति गठन नियमावली 2022 एवं बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड नियमावली 2022 की अधिसूचना को विधान परिषद के विधान पटल पर रखा गया। यानी केवल मदरसा बोर्ड नियमावली को बोर्ड पे रखा गया है संशोधन हेतु, लेकिन माध्यमिक उच्च माध्यमिक सेकेंडरी की बात करें तो नियमावली 2020 ही अभी भी लागू है, प्रभावित है। नियमावली 2022 का जिक्र तक नहीं किया गया है कहीं, नियमावली 2022 अभी अस्तित्व में फिलहाल नहीं है। अगर हम अगला अपडेट्स की बात करें तो कोर्ट केस के बारे में क्या कुछ हुआ वो देखिए आप, यहाँ पे को आप देख सकते हैं, ये in the high court of judicial at Patna है ना, सिविल लिखा हुआ है प्रकाश चंद्र मिश्रा जो कि इन्हें जस्टिस है, इन्हीं के बेंच के थ्रू केस है इनके अंडर में। और कोर्ट ने उनतीस जून को आदेश दिया था कि संजीव कुमार जो हमारे जस्टिस महोदय उनके बेंच ने, जिनके अंतर्गत ये केस लिस्टेड है, किस केस की बात कर रहे हैं हम, केस कोर्ट स्टे जो लगा हुआ है उसके बारे में बात कर रहे हैं, जिन्होंने अपने हाल फिलहाल में सुना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं इसे जूम करूँ तो तेरह जुलाई 2022 लिस्ट this case on तेरह जुलाई दो हज़ार बाईस, तेरह जुलाई दो हज़ार बाईस को अगला सुनवाई होगी। कमेटी कोर्ट ने आदेश दिया है शिक्षा विभाग को कि सरकार को कि रिपोर्ट सबमिट करें एक विशेष कमेटी गठन करके, और गलत प्रश्नों को लेकर जो मामला हुआ है उसके बारे में तेरह जुलाई 2022 को कोर्ट का क्या फैसला आता है ये देखने वाली होगी, दिलचस्प होगी।
अगर निष्कर्ष की बात करें तो कोई खास इस पर प्रभावित नहीं पड़ने वाला है। तीस जुलाई 2022 को छठे चरण के अंदर सेकेंडरी हायर सेकेंडरी को नियुक्ति पत्र मिलने की बात कही गई है और डेट मुतमईन भी किया गया, फिक्स किया गया ये डेट। तो कोर्ट के डिसीजन आगे क्या होता है देखेंगे, जैसे अपडेट आता है आपको रूबरू करवाएंगे। और ठीक इसी तरह का कुछ पिछला भी केस हुआ था, हमने बताया भी मैथ फिजिक्स के कुछ आ, ही ऐसे सिमिलरली केस थे, आपको मैं दिखा दूं ये वाली केस जो अभी तक पेंडिंग में है, मार्च में सुनवाई हुई थी, अब अभी तक सुनवाई नहीं हुई है। तो आप इससे ज़्यादा इससे चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक आपको एस टी टी दो हज़ार उन्नीस वाले को छठे चरण के अंतर्गत हायर सेकेंडरी सेकेंडरी वाले कैंडिडेट्स को नियुक्ति पत्र मिलने जा रही है। मैथ फिजिक्स की कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिला था पिछले बार, ज़्यादा कुछ उसमें खास हुआ नहीं था। और ये फिजिक्स वालों का है। और अगर होता भी है तो इस पर सभी पे विषय पर प्रभावित नहीं पड़ेगा, सिर्फ मैथ फिजिक्स वाले पर कुछ प्रभावित पड़ सकती है। लेकिन व्यक्तिगत मानना है कि ज़्यादा कुछ प्रभावित होने वाली नहीं है। तीस जुलाई से पहले कोर्ट का शायद आदेश भी आ जाए, क्या कुछ होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।